अब चलिए अब इस सिचुएशन को हम थोड़ा Math की भाषा में समझने की कोशिश करते हैं। इस साइड है मेरे पास, इस जो लेफ्ट साइड है यहाँ पे है मेरे पास total x plus x plus x यानी कि थ्री एक्स के जीस, और ये है, ये है बराबर कितने के, one plus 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 one, one two three four five six seven eight nine, total nine kgs के बराबर। अब x plus x plus x होता है मेरा थ्री एक्स, थ्री एक्स, और ये है बराबर मेरा टोटल नाइन केजीज के, नाइन केजीज के। अब मुझे क्या करना है कि मुझे इस x की वैल्यू बतानी है। तो ये equation देखते ही जो सबसे पहला ख्याल मेरे मन में आता है वो ये है कि मैं इस साइड से टू एक्स सब्ट्रैक्ट कर देता हूँ। जैसे ही मैं इधर से टू एक्स सब्ट्रैक्ट करूँगा तो मेरे पास सिर्फ x बच जाएगा। लेकिन क्या हम ऐसा कर सकते हैं, अगर हम यहाँ से ये दो डब्बे हटा दें, ये दो डब्बे अगर हम यहाँ से हटा दें तब तो ये वेइंग बैलेंस तो बराबर होगा ही नहीं, ये आ जाएगा नीचे और ये चले जाएगा ऊपर, तब तो गड़बड़ हो गई बात। हमको तो ऐसा नहीं करना है। तो इसके लिए शायद हम फिर ऐसे सोचेंगे कि हम इस साइड से भी टू एक्स घटा देते हैं, माइनस टू एक्स। तो इस साइड मेरे पास हो जाएगा three times of x minus two times of x, यानी कि x बचेगा equal to equal to nine minus two x, nine minus two x. लेकिन ये तो फिर गड़बड़ हो गया, यहाँ पे तो फिर से x आ गया, तो मुझे तो इस x का वैल्यू तो पता ही नहीं चला, तो मैं ऐसे तो नहीं कर सकता हूँ। तो चलिए इसको हम यहाँ से पहले हटाते हैं। अब ये था हमारे पास थ्री एक्स और ये है नाइन केजीज के बराबर, नाइन केजीज के। अब हम क्या करेंगे, हम लेफ्ट हैंड साइड इसका वन थर्ड कर देंगे, यानी कि मैं लेफ्ट हैंड साइड पे वन बाई थ्री से मल्टीप्लाई कर दूंगा। अब अगर मैं इस साइड टोटल वजन का वन थर्ड कर रहा हूं तो मुझे राइट हैंड साइड भी सेम चीज़ करनी पड़ेगी ताकि ये मेरा बराबर रहे, बैलेंस्ड रहे। तब मैं इस साइड भी इंटू वन बाई थ्री कर दूंगा। इसको देखने के लिए आप ऐसे देख सकते हैं कि ये हो गया मेरा पहला पार्ट, ये हो गया मेरा पहला पार्ट, ये हो गया मेरा दूसरा पार्ट और ये हो गया मेरा तीसरा पार्ट। और इस तरफ मैंने नाइन का वन थर्ड किया है, यानी मैं इस पूरे नौ चीज़ों को तीन पार्ट्स में बांटना चाहता हूँ, तीन इक्वल पार्ट्स में बांटना चाहता हूँ। तो ये हो जाएगा मेरा पहला पार्ट, ये हो जाएगा मेरा पहला पार्ट, ये हो जाएगा मेरा दूसरा पार्ट और ये हो जाएगा मेरा तीसरा पार्ट।
अब मैंने इस टोटल थ्री एक्स का वन थर्ड लिया, यानी कि एक पार्ट लिया, तो वो हो जाएगा मेरा x, और वो आप नॉर्मल कैलकुलेट करके भी देख सकते हैं। ऊपर नीचे आप थ्री से डिवाइड कर दीजिए तो ये और ये कैंसिल हो जाएंगे, तो यहाँ पे मेरे पास सिर्फ x बच जाएगा। हम स्क्रीन को थोड़ा सा ऊपर ले लेते हैं। यहाँ पे आ गया हमारे पास x इक्वल टू, अब यहाँ पे हम ऊपर और नीचे अगर थ्री से डिवाइड कर दें तो थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री थ्री ज़ा नाइन, यहाँ पे आ गया हमारा थ्री, यहाँ पे आ गया हमारा थ्री। ये एक पार्ट जिसमें वन टू थ्री, थ्री के जीस हैं। तो यहाँ से मैं साफ-साफ देख सकता हूँ कि जो x की वैल्यू है वो तीन के जी के बराबर हो गई, यानी कि इस जो एक बक्से का वजन है वो तीन किलो के बराबर हो जाएगा।